Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, WhatsApp की नई प्राइवेसी पॉलिसी के बारे में तो आपको पता ही होगा। कुछ महीने पहले जनवरी में इसको whatsapp के द्वारा लाया गया था और इस नई प्राइवेसी पॉलिसी को एक्सेप्ट करने की एक डेडलाइन भी दी गई थी, जो थी 8 फरवरी 2021। पर जैसे ही ये न्यूज़ आया बहुत बवाल हो गया और लोगों ने whatsapp के ऑल्टरनेटिव ऐप जैसे टेलीग्राम और सिग्नल को यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, जिसके बाद whatsapp ने नई प्राइवेसी पॉलिसी को एक्सेप्ट करने की डेडलाइन को आगे बढ़ाकर 15 मई 2021 की कर दी। और इस बीच whatsapp ने अपने यूज़र्स को इन ऐप नोटिफिकेशन की मदद से बताना शुरू किया कि आपको पॉलिसी समझने में गलती हुई है। साथ ही वो पॉपअप या अलर्ट दे रहे थे कि नई WhatsApp privacy policy को एक्सेप्ट कर लो। तो अब आप सोच रहे होंगे कि क्या होगा 15 मई के बाद अकाउंट डिलीट हो जाएगा? तो नहीं, ऐसा नहीं होगा। whatsapp ने ऑफिशियल स्टेटमेंट निकाली है जिसमें बोला है कि 15 मई तक जो लोग प्राइवेसी पॉलिसी Accept नहीं करेंगे उनका अकाउंट डिलीट नहीं होगा। लेकिन अब यहाँ पे क्या होने वाला है कि इफेक्टिव डेट जो होगी 15 मई की, उस टाइम पे किसी का अकाउंट डिलीट whatsapp नहीं करेगा। कोई फंक्शन आप लूज़ नहीं करेंगे इनिशियली, लेकिन आपको यहाँ पे whatsapp रेगुलर रिमाइंडर देता रहेगा कि अपने whatsapp की प्राइवेसी पॉलिसी को एक्सेप्ट करो। कुछ हफ्तों तक वो ये करेगा, उसके बाद भी अगर आप एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो आपके whatsapp की फैसिलिटी लिमिटेड हो जाएगी, आपके whatsapp की फंक्शनैलिटी पर रोक लगा दिया जाएगा, उसको लिमिटेड कर दिया जाएगा। आप कॉल्स, मैसेज का जवाब नोटिफिकेशन के द्वारा ही दे पाएंगे। आप अपने whatsapp को खोल के जो आपकी पूरी चैट लिस्ट है वो आप नहीं देख पाएंगे और कुछ समय के बाद ये भी फंक्शन आपसे छीन लिया जाएगा। उसके बाद ना मैसेज आएगा ना कॉल, कुछ भी आप यूज़ नहीं कर पाएंगे whatsapp से। whatsapp खोलेंगे तो प्राइवेसी पॉलिसी सामने आएगी, उसे एक्सेप्ट करेंगे तभी आप यूज़ कर पाएंगे। अगर एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो whatsapp आप यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये था whatsapp की प्राइवेसी पॉलिसी के डेडलाइन के बारे में। तो आज के लिए इतना ही। अग-, अगर अब भी आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, यूज़फुल लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नए आने वाली ऐसे ही वीडियोज़ की जानकारी सबसे पहले आपको मिले। Thank you.